Hello everyone, welcome to U P S C Unstoppables. Literature in ancient India की इस सीरीज में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम यहाँ पे buddhist literature कवर कर रहे हैं और लास्ट के कुछ सेशंस में हमने कैनोनिकल पाली टेक्स्ट भी देखे जिसमें त्रिपिटक्स आते हैं, थोड़ा मिलिंद पन्नों पर भी चर्चा की और इसी के साथ साथ हमने दिव्य अवदान भी डिस्कस किया। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं एक और ऐसे ही buddhist text के बारे में जिसे हम दीप वंश कहते हैं। जैसे आपने पिछले एपिसोड्स में भी देखा, हमने नाम से ही काफी हद तक मीनिंग को समझने की कोशिश की है, तो इस पर्टिकुलर एपिसोड में भी हम वहीं से शुरुआत करेंगे। दीप वंश, यहाँ पे दो शब्द हैं। इस टेक्स्ट का जो नाम आप देख सकते हो, दीप वंश। ये जो दीप शब्द है ये एक्चुअल में द्वीप है। द्वीप, द्वीप यानी कि आइलैंड, और वंश जो है ये शब्द हम मोस्टली डायनेस्टी के लिए यूज करते हैं। तो ये एक ऐसा किताब, एक ऐसे टेक्स्ट है जो किसी द्वीप से जुड़े हुए वंश की कहानी बताए। लेकिन किस प्रकार का द्वीप, किस टाइप का आइलैंड? जब हम buddhist literature की बात करते हैं या बुद्धिस्ट फिलोसफी की ही बात करते हैं तो सबसे पहले आइलैंड जो हमारे दिमाग में आता है वो है श्रीलंका। ऑब्वियसली बुद्धिज्म आपको श्रीलंका में देखने को मिलेगा। थेरवाद बुद्धिज्म श्रीलंका में जो है आज भी मौजूद है और बहुत सारे लोग बुद्धिज्म जो है उसके एक इम्पोर्टेंट पिलग्रिमेज सेंटर के रूप में श्रीलंका को देखते हैं। तो यानी ये एक ऐसा टेक्स्ट है जो इसी रीजन में डेवलप हुआ, इसी द्वीप पर डेवलप हुआ। नाम से भी हमें ये चीज पता चली, द्वीप वंश या फिर दीप वंश। दीप वंश ये जो पर्टिकुलर टेक्स्ट है ये पाली भाषा में है। श्रीलंका की कहानी काफी पुरानी है, बुद्धिज्म से उसका कनेक्शन काफी पुराना है। थोड़ा सा अगर हम श्रीलंका में बुद्धिज्म में बुद्धिज्म के आने की जर्नी को देखें तब हम द्वीप वंश या दीप वंश इस टेक्स्ट को बेहतर समझ पाएंगे। आप यहाँ जानते हैं कि भारत के बहुत सारे ऐसे डायनेस्टीज के रूलर रहे हैं जिन्होंने बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज किया, लेकिन उनमें से एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट राजा माने जाते हैं राजा अशोक, जिसने हर जगह बहुत सारे पिलर्स लगवाए और उन पिलर्स के ऊपर अपने मैसेजेस भी खुदवाए ताकि लोग पढ़ सकें कि उनका राजा क्या कहना चाहता है।
राजा अशोक बुद्धिज्म के बहुत बड़े पैटर्न माने जाते हैं और उनके समय के आर्ट आर्किटेक्चर में बुद्धिज्म का प्रभाव बहुत ज्यादा देखने को भी मिलता है। कहते हैं राजा अशोक ने अपनी बेटी संघमित्रा और अपने बेटे महिंद्रा को श्रीलंका भेजा था बुद्धिज्म स्प्रेड करने के बुद्धिज्म स्प्रेड करने के लिए। आप यहाँ देखेंगे कि संघमित्रा जो हैं, महिंद्र जो हैं, वो राजा अशोक के बेटे हैं, बेटी हैं, लेकिन पॉइंट ये है कि ये दोनों ही अपने समय के साथ बुद्धिज्म अपना लेते हैं और मॉन्क नन बन जाते हैं। संघमित्रा की अगर बात करें तो इनके हाथों बोधि ट्री, जिस पेड़ के नीचे गौतम बुद्ध ने निर्वाण हासिल किया था, निर्वाण प्राप्त किया था, उसी पेड़ के एक छोटे से हिस्से को, उसी के रूट्स में से निकाले गए एक छोटे से सैपलिंग को संघमित्रा के हाथों श्रीलंका भेजा गया और इस छोटे से सैपलिंग को अनुराधापुरम में लगाया गया। आज ये छोटा सा सैपलिंग बहुत बड़ा पेड़ बन चुका है और इसे हम श्री महाबोधि पेड़ भी कहते हैं। ये उसी बड़े पेड़ का हिस्सा है जिसके नीचे गौतम बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था। उसी का एक अंश हम श्रीलंका में भी देख सकते हैं। यानी कि अनुराधापुरम से ही बुद्धिज्म की शुरुआत हुई भारत में, इसके स्प्रेड की शुरुआत हुई भारत में। अनुराधापुरम में एक विहार भी ओपन हुआ। यहाँ पर हमें बुद्धिज्म इंस्टीट्यूशनलाइज होता हुआ भी नजर आता है, जिसके जरिए बुद्धिज्म को और ज्यादा एक्सपैंड किया गया। तो समय के साथ हम देख सकते हैं कि श्रीलंका में बुद्धिज्म आ चुका था और बहुत से श्रीलंका के ही डायनेस्टीज जो हैं वो बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज भी करती हैं। तो इसी श्रीलंका में बुद्धिज्म के इर्द गिर्द घूमने वाले नैरेटिव्स जो थे उन्हीं का कंपाइलेशन है dipavamsa. आइए थोड़ा सा फैक्चुअल जानकारी देखें। dipavamsa एक प्रकार का कंपाइलेशन है, यानी कि इसके लेखक कौन थे उसके बारे में कोई ऐसा जानकारी नहीं है। कहा यह जाता है कि अलग अलग समय में अलग अलग मॉन्क्स एंड नन्स आए और उन्होंने यहाँ पर अपनी तरफ से पाली भाषा में जो कॉम्पोजिशंस किए उन्हीं कॉम्पोजिशंस का कंपाइलेशन है dipavamsa. यानी कि इसमें किसी एक मॉन्क या नन का हाथ नहीं है। समय के साथ आने वाले बहुत से भिक्खु और भिक्खुनी जो थे उनके द्वारा इसमें योगदान दिया गया है। तब जाके थर्ड फोर्थ सेंचुरी में इन सभी भिक्खु भिक्खुनियों के द्वारा पाली भाषा में कंपोज किए गए बुद्धिज्म से जुड़े हुए नैरेटिव्स जो हैं उनको कंपाइल किया गया।
वही कहलाता है dipavamsa. श्रीलंका की बात हो रही है और दीपवंश पे चर्चा हो रही है, तो इसी कारण एक और टेक्स्ट जुड़ जाता है और वो है महावंश। यानी कि महावंश भी श्रीलंका से जुड़ी हुई ही कहानी है, उसी से जुड़ी हुई जानकारी हमें देता है। लेकिन दीपवंश और महावंश में एक बहुत बड़ा अंतर है। ये बात सच है कि दोनों ही टेक्स्ट को श्रीलंका की हिस्ट्री को स्टडी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि प्री हिस्टोरिक फेज से लेकर उन डायनेस्टीज तक का भी जिक्र है जो बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज किया करती थी। लेकिन दीपवंश की जब हम बात करते हैं तो ये ऐसा कंपाइलेशन है जो काफी क्रूड है, ऑर्गेनाइज नहीं है। इसमें ज्यादातर बुद्धिज्म की बात कही गई है, पॉलिटिकल हिस्ट्री श्रीलंका की आपको इसमें कम मिलेगी। वहीं महावंश की जब हम बात करते हैं तो उसमें श्रीलंका की पॉलिटिकल हिस्ट्री पर ज्यादा जोर दिया गया है। आपको डायनेस्टीज की हिस्ट्री क्रोनोलॉजी में इंपॉर्टेंट रूलर्स के साथ भी मिल जाती है। वहीं दीपवंश काफी रॉ मटेरियल वाला है। हम ये कह सकते हैं कि दीपवंश का जो कंटेंट है वो कंटेंट हमें बताता है कि ये जो जानकारी इस दीपवंश नाम के कंपाइलेशन में दी गई है, ये पहला वो अटेम्प्ट थी जो श्रीलंका के लोगों के द्वारा किया गया था पाली भाषा में कुछ लिखने या कंपोज करने के लिए। यानी शुरुआती समय में जब बुद्धिस्ट फिलोसफी, बुद्धिज्म श्रीलंका आया, लोग पाली भाषा से रूबरू हुए, तब पाली भाषा में उन्होंने जो सबसे शुरुआती समय में जो कॉम्पोजिशंस किए या फिर जो लिखने का काम किया, वही सारी चीजें इस दीपवंश में कंपाइल की गई है। यानी ये सबसे पुराना हिस्टोरिकल सोर्स माना जाता है श्रीलंका के इतिहास को समझने का, एक हिस्टोरिकल लिटरेरी सोर्स माना जाता है जो अपने आप में अनपॉलिश्ड है, ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, काफी क्रूड कंटेंट के साथ है दीपवंश। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे अपने बाकी साथी एस्पिरेंट्स के साथ जरूर शेयर करें। ये छोटी छोटी वीडियोस के थ्रू हम भारत के पूरे लिटरेचर को कवर करेंगे। लिटरेचर एक ऐसा हिस्सा है जहां से प्रश्न बहुत अच्छे से बनाए जा रहे हैं, यूपीएससी में पूछे जा रहे हैं। नाम मात्र जरूरी नहीं है समझना, बल्कि उस टेक्स्ट के अंदर जो जानकारी दी गई है उसे भी जानना जरूरी है। आज हमने पढ़ा दीपवंश के बारे में, जो one of the oldest historical source है श्रीलंका के इतिहास का, लेकिन बुद्धिज्म के नजरिए से श्रीलंका को आप देखेंगे इस टेक्स्ट में, ये पाली भाषा में है, इसका कोई नोन ऑथर ऑथर जो है वो नहीं है। बहुत सारे मॉन्क्स एंड नन्स, उन्हीं का एक रिजल्ट है दीपवंश। इसी के साथ एक और छोटी जानकारी, अनअकैडमी प्लस पर चल रहा है मेगा एक्सटेंशन ऑफर, यानी अगर आप ट्वेल्व मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके साथ फोर मंथ्स आपको फ्री दिए जा रहे हैं। आप रेफरल कोड यूज कर सकते हैं A R T I one seven zero two और अनअकैडमी प्लस को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी के साथ साथ वो सभी लर्नर्स जिनका सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो गया है, वो एक अच्छा रिविजन चाहते हैं अगले तीन महीनों में, उनके लिए यहाँ पर एक बेहतरीन थ्री मंथ्स का क्रैश कोर्स आ रहा है। क्रैश कोर्स मतलब ये कॉम्प्रिहेंसिव नहीं होंगे, ऑब्वियसली ये रिविजन पर्पस से होंगे, तो रिविजन के लिए तीन मंथ्स के इस क्रैश कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप अनअकैडमी स्टोर के थ्रू इन्हें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर घर बैठे बैठे प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के थ्रू भी इन तीन मंथ्स के सब्सक्रिप्शन को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ले सकते हैं। Referral code A R T I one seven zero two use करके। Thank you so much.